हलो जी गुड मॉनिंग कैसे हैं आप सभी लोग उमीद करती हूँ अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ और स्वागत करती हूँ आप सभी लोगों का अपने इसके ब्लॉगर में और अभी छोटी वाली जिठानी थी वह भी निकली है क्योंकि कीचन छोटा है तो मैं इसमें घुस नहीं पा रही थी कि मैं recording करूं तो जब वो निकली है तो मैं यह recording की है तो यह सुबही का टाइम है मुझे लग आठ बज़रा है और तब तक हमारा पूरा प्रसाद का जो था सब कुछ बन चुका था और यह दोनों लोग ही बनाती है जैसे मेरे दोनों बड़ी जिठानी लोग ही बनाती है हम लोग नहीं बनाते हैं हमें ऐसा से वही लोग बनाती है और यह बस इतना ही मैं recording की थी उसके बाद सीधा मैं साम को recording की थी कुछ भी record नहीं की थी क्योंकि ह कि पूरा की उटेज के लिपी साथ दवा कहा है, हमारे यौप छाय का फोस का ने मुझे बूर होने तकने भी तो फोड़ाitar मुझे लिए था और यह दवरा जो है घाट के लिए निकलने लगा है क्योंकि हमारे यहां से घाट जो किलो मेटर या तीन किलो मेटर पड़ता है जहां पे हम जाते हैं संकर भगवांत का मंदिर है और रही पोखरा है तो वहां पे हम गतारी है लोग के मेरे नी है ओ कर दिए अ बाकी बच्चे भी आएंगे वाध कि आज projected है तो अभी हम लुग पहले इक गार का समान है सब ले करके चले जाएंगे औरुसके बाके जो हैं दूसरी गाड़ी में आएंगे कोई कोई जो है वह बाइक से भी आएंगे तो इसलिए अब हम लोग जल्दी ही निकल ले हैं क्योंकि वहाँ पर जाने के बाद क्या होता है गाड़ी फोर्विलर जो है अंदर अंदर भी रोड से भी थोड़ा और अंदर जाना पड़त है 1 किलो मीटर तो वहाँ पुलिस वाले जो है अगर लेट हो जाएगा थोड़ा की तो वह रोग देते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा चाट्री हो जाता है जाम लग जाता है इसलिए हम लोग जल्दी जल्दी जाते हैं कि ताकि एकदम घाट तक पहुंश सके गाड़ी से तो इसलिए देखिए हम लोग निकल गए है और हमारे यहां का है गदeight मार्केट में लोग बहुत बहुत कुछ भूल जाते हैं यह fiance एक खरिजना पड़ता है तो एसा होता है कि कोई चीज़ अगर हम भूल गए हूँ तो अभी भी मिल रहा है और लोग ले सकते हैं ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा कोई सामान और यह अब हम आ गए हैं यहां पे चट करते हैं एक्डम घाट के पास आ गए हैं जैसे जो तालाव है पोखरा है जो वहाँ पे हम आ गए हैं और यहाँ पे काफी मेला जैसा लगा हुआ है तो देखिए और छट का रोनाखी एक दम अलग है और इसको हम ऐसे करते हैं कि यह हमारे आस्था से नहीं हमारे इमोसन से जुड़ा होता है जो छट होता है तो इसको यूपी बिहार और जार्खन में बहुत महापर्व की रूप में मनाया जाता है तो जैसा कि बताई हैं पिछले ब्लॉग में कि लोग दीवाली में अपने घर को साफ करते हैं लेकिन छट में जो है वो रोड और गलिया और सड़के साफ करते हैं ताकि सब धालों के पैर में कुछ चुभे ना इतना आस्ता है इसके प्रती तो और यह हम लोग आ करके अब बैठ गये हैं घाट पे और यह जो बैठ है हम तो इसको भी दफ दिन पंदर दिन पहले छट के पहले से ना बनाया जाता है हमारे यहां इसको बेदी बोलते हैं पता नहीं आप कि यहां बनाय होते हैं तो उनको आइडिया होता है कि कहां पर है हमारा जो जगह है तो हम उसी जगह पर आगए और यह देखिए यह कलस की नीचे जो है नाम साफ साफ लिखा हुआ है किसी का तो नाम है साय मेरे जेट का नाम है तो वह बच्चे आया थे जब बनाने तो यहां लिखके हमको बैठना है तो वह थे तो बताये थे बच्चे भी और यहां पर दिया भी जल गया है तो बस अब हमको इंतिजार करना है बैठ करके कि कब सुरियस्त होगा और हम अरख लेंगे तो साम को जो है सुरियस्त के टाइम पर अरख होता है और सुबह में जो है वह सुरियोदय किस समय पे अरफ होता है और हम लोग बैठ गया तो सारा कुछ हो गया था कलस अगरा रख लिया थे दिया हुआ तो फिर अब बस यही था कि बैठ के हमको वेट करना था कि कब सुर्यस्त का टाइम हो और वोने टाइमिंग बताते भी हैं जो वहां पर मायक में बोलते हैं लोग तो उस ताइम पे उठ जाते हैं तो बस अभी बैठ के इंतजार ही हम लोग कर रहे थे और हर बार क्या होता था कि छाट में न साम के टाइम लगे या ना लगे भोर में ठंदी हलका हलका लगते था लेकिन इस बार तो साम को भी बहुत ज़्यादा गर्मी था बहुत बोले तो यही बस था कि बड़ी जादे गरमी था इतना गर्मी होता है उसकत निरजल ब्रत होता है उपर से इतनी सारी तैयारिया होती है वहां जाना होता है फिर गर्मी ही गर्मी इग बड़ती ही थी हमेशा ऐसा होता था कि बस तीज में ही गरमी लगता था дляकिन इस वार तो छैट में भी बहुत गर्मी था अब पता नहीं है आप कहां कहां कर सथा अगर आप लोग मेंसे किसी कहां मौसं थंडा हो तो जरूर और आप लोग क देना या फिर यह जानना कि आप कहां से कॉमंट कर रहे हैं अभी हाल ही मेरे से एक जुरी है जो मुझे कॉमेंट कर रही है मेरे कोई कोई ब्लॉग पर कोई मधूनेगी ज़र्दारी है, साइद मैं नाम सही से प्रनाउंस कर रही हूँ, I hope कि मेरे प्रनाउंसरसन में कोई गरबली ना हो, आपका नाम जो है, वो सही मैं बता रही हूँ, तो ये जो जुड़ी है, मुझे बड़ा अच्छा लगा है, और मैं देख रही हैं कि मैं आपको सस्क्राइब कर चुकी हूँ, और मैं भी आपका ब्लॉग देखी हूँ, मैं कॉमेंट भी की हूँ, पता नहीं आप देखी है कि नहीं देखी हैं, मुझे जरूर रिप्लाई करिएगा, और आपको जो लोग ऐसे ब्लॉग देखना पसंद करते हैं, उनको आप सेयर कर सकती है, और थैंक्यू सो मच कि आपको मेरा ब्लॉग जो है अच्छा लगा, तो बस जी अगर आप लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरे ब्लॉग को देख रहे तो मेरे चैनल को लाइक करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, और बेल आइकन को दवाना ना भूलिए ताकि नोटिफिकिसान आप लोग को मिलता रहे जबी मेरे वीडियो अपलोड करूं, तो यह अब हम लोग बैठे से ना, तो मेरे जिखानी जो है सब को दे रही है, खोईच्छा भरते है हमारे हाँ साम को भी और सुबह को भी, मायके में यह नहीं होता है, यह ससुराल में होता है, तो होता है ना कि अपने अपने जगह का पूजा पाट करने का अपना रिवाज होता है, हर घर का या हर महले का अपना रिवाज होता है, तो यह हमारे हाँ मतलब मायके में भी छट देती हैं और देखिए साम धीर धीर होता गया है तो यहां पर भीड़ काफी बढ़ता गया है और इतना भीड़ बढ़ गया था कि लगदा था कि हमारा दिया ही गिर जाएगा लोगों को आने जाने के लिए जगा तक नहीं बचा था और यह सूप है जो हमारे यहां का है तो एक ही सूप से हम सब लोग अरख लेते हैं और यह हमारे सास का है तो ऐसा नहीं है कि हम चार लोग ब्रत करते हैं तो चारों लोग अलग अलग है पहले भी मैं ब्लॉग में बता चुकी हूं और यह देखिए फील कितना जादा है बच्चे भी बहुत दूर खड़े थे हमसे जो रिकॉर्डिंग यह कर रहे हैं बीच में बीच में और भी बहुत लोग जो थे छट कर रहे थे हमारे और बच्चों के बीच में एक एक लोग का पूरा गैप लाइन से पढ़ा हुआ था क्योंकि उन लोग का भी जो बेदी है वो बीच में पढ़ रहा था जगही नहीं था बच्चों को खड़ा होने के लिए हमारे पास में जाने के लिए बड़ी मुस्किल से वो जो है जब अरक लिया जाता है तो बहुत मुस्किल से बच्चे जो है सुबह में भी और साम के टाइम भी हमारे तक पहुंचे थे तो यह अब हम लोग खड़े हैं जैसा कि आप तो अब जैकार हो गया अरख का टाइम हो गया है तो यह जो है मेरी जिठानी क्योंकि मैं बता चुकी हूं कि एक ही सूप से हम सब लोग अरख लेते हैं तो बारी-बारी से पहले बड़ी जिठानी लेंगे फिर सेकेंड नमर वाली फिर थर्ड और सबसे लाश्ट में मेरी बा अरख देने के लिए जिठानी के बेटे आएंगे बाकि सभी लोग होते हैं सब लोगों का मैं लगा दी हूं एक एक करके तो सभी लोगों का देख सकते हैं यहां पर अरग लेते हुए और इसके बाद जो है मेरी बारी बहुत लाश्ट में आती है तो थोड़ा सा टाइम ल आती है झाल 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 झाल